Hello everyone, welcome again. Now I am going to start the web series the Empire season one. आज हम इसके एपिसोड फाइव के बारे में बात करने वाले हैं और मैंने इसके episode one, two, three and four को ऑलरेडी अपने चैनल पर काफ़ी अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर रखा है, आप वहां से इसे देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। So without wasting time let's come to the point. इसके लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि बाबर अब खानजादा को छुड़ाने के लिए तमाम कबीलों, कस्बों और छोटे राज्यों को जीत रहा होता है और एक विशाल फौज को तैयार कर लेता है जिससे कि उससे साइबानी खान पर हमला कर सके। और इसी के साथ में इस एपिसोड की स्टार्टिंग होती है। इसकी स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है बाबर की विशाल सेना को, जो कि अब समरकंद के बाहर हमला करने के लिए तैयार खड़ी होती है। और ये मौसम होता है सर्दी का। हमें दिखाया जाता है वजीर खान जो कि गोले दागने के आदेश दे देता है ताकि समरकंद की दीवारों को तोड़कर अंदर जाया जा सके, पर उनके सभी गोले नाकाम साबित होते हैं। हालांकि उनकी फौज साइबानी खान की फौज से कई गुना बड़ी होती है। और दूसरी तरफ दिखाया जाता है साइबानी खान को, जिसे उसी का एक खास सलाहकार बताता है कि हमारी दीवार उनके गोलों से कुछ जगहों पर कमजोर पड़ रही है, पर वो हमसे इतना दूर है कि उनको हमारी इस कमजोरी का पता भी नहीं चल पाएगा। पर वो बताता है कि एक खुशखबरी भी है, दुश्मन ने पाँच महीनों से हमें घेर रखा है, पर उन्हें हमारे खास हथियार के बारे में पता भी नहीं है, ये सुरंग, और इसी की वजह से हमारे पास राशन और तमाम चीज़ों की कोई भी कमी नहीं है। और दूसरी तरफ दिखाया जाता है वजीर खान और बाबर को, जो कि कहते हैं कुछ तो है जो हमें दिख नहीं रहा है, पाँच महीने से हम वहीं के वहीं पर हैं। बाबर कहता है कि हमारे हमले से कभी न कभी समरकंद की दीवारें कमजोर तो पड़ ही जाएंगी, समरकंद बना ही ऐसे है, इसे केवल सब्र से जीता जा सकता है। और यहाँ पे वजीर खान कहता है कि जब उसने समरकंद पर हमला किया था तब हमारा राशन केवल तीन महीने में खत्म हो चुका था, जबकि हम तैयार बैठे थे, मगर हमने इस पर अचानक हमला किया। उन्हें केवल गेट बंद करने का वक्त ही मिल पाया, फिर भी उन्हें कोई भी दिक्कत नहीं हो रही। कासिम कहता है कि इसके पीछे जरूर कुछ न कुछ राज छिपा है। और वैसंगर बताता है कि बढ़ती ठंड की वजह से हमारे सैनिकों की हालत दिन ब दिन काफी ज्यादा खराब होती जा रही है। अगर हमने जल्द से जल्द फतह नहीं की तो ये ठंडी हमारे सैनिकों की जान ले लेगी। पर बाबर अपना अंतिम फैसला सुनाता है कि हम बिना खानजादा आपा के बगैर वापस नहीं जाएंगे। और तभी सीन शिफ्ट हो जाता है समरकंद के अंदर खानजादा पर, और उससे साइबानी खान मिलने आता है। वो खानजादा को बताता है कि आपका सुरंग बनाने का मशवरा हमें बेहद पसंद आया, इसी की वजह से हमारे पास तमाम चीजों की कोई भी कमी नहीं है। बाबर और बाबर की विशाल फौज कभी न कभी तो हार मान ही लेगी, पर साइबानी खान कहता है कि इससे पहले हमें बाबर और उसके मंसूबों को खत्म करना होगा। पर खानजादा कहती है कि ऐसी नौबत नहीं आएगी। और साइबानी खान कहता है कि बाबर आपको लेने आया है, पर हम ये हरगिज नहीं होने देंगे। यहाँ पे खानजादा कहती है कि जब बाबर हमें यहाँ पर छोड़ कर गए थे तब हम एक कैदी थे, और अब आपकी बेगम, ये बाबर को पता नहीं है, हमारी खुशी में ही बाबर की खुशी है। अगर हम बता दें कि हमारी खुशी आपके साथ है तो वो वापस चले जाएंगे। वो साइबानी खान से एक मौका मांगती है बाबर से मिलने का, और अगले सीन में बाबर उस समरकंद के अंदर आ जाता है और बाबर और साइबानी खान आमने सामने होते हैं। साइबानी खान उससे कहता है कि बहुत बहादुर हो या फिर बहुत बेवकूफ जो हमारे सामने अकेले आए हो। बाबर कहता है कि आज बादशाह नहीं भाई बन के आए हैं, जिस दिन बादशाह बन के आएंगे तुम्हारा आखिरी दिन होगा। पर साहिबानी खान कहता है कि बादशाह बन के आते तो तुम्हें मारने में खुद किस्मती होती, लेकिन भाई बन के आए हो तो बदकिस्मती से गले लगाना पड़ेगा, भाई जो हो हमारी बेगम के। ऐसा करने पर बाबर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, मगर तभी खानजादा एक पालकी में वहां पर आ जाती है। बाबर उससे मिलकर काफी ज्यादा खुश होता है। वो उसके चेहरे पर लगे उस खंजर के निशान को देखता है। यहाँ पर खानजादा बताती है कि अब हम खुश हैं और हम किसी भी शर्त के हिस्सा नहीं है। वो बताती है कि अब हम गुलाम नहीं, साहिबानी खान की बेगम है और इस तख्त के वारिस की अम्मी भी। वो कहते हैं कि आप चले जाइए बाबर, अब वो समय नहीं रहा कि हम खरगोश की सुरंग को देखकर दुनिया के उस पार निकलने की बात किया करते थे। और वो लास्ट में कहती है कि हमारी बात को याद रखिएगा। गाइस, इसकी पूरी सच्चाई आगे हमें स्टोरी में पता चलेगी। और खानजादा वहां से चली जाती है और अब बाबर भी वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ मीर अली जो कि शाह का सेनापति होता है, वो कहता है कि हमें आपके आपसी मसलों से कोई भी मतलब नहीं है, हमें साहिबानी खान चाहिए बस। पर वजीर खान कहता है कि अब खानजादा ने मना कर दिया है तो हमारा यहाँ पर रुकने का कोई भी मकसद नहीं बनता। लेकिन गाइस, कहानी में ट्विस्ट आगे है जो हमें आगे पता चलेगा। मीर अली कहता है कि फिर तुम लोग जा सकते हो, हमारी फौज यहीं पर रहेगी। और दूसरी तरफ बाबर बहुत ज़्यादा दुखी होता है। वजीर खान उसे समझाता है कि हम आपकी परेशानी समझते हैं, ये जंग शुरू होने से पहले ही खत्म हो गई। और दूसरी तरफ दिखाया जाता है खानजादा और साहिबानी खान को, जो कि उसका शुक्रिया अदा करता है। वो बताता है कि काबुल के राजा की मृत्यु हो गई है और बहुत ही जल्द आप काबुल और समरकंद दोनों की मलिका बनेगी। बाबर के जाते ही हम वहां पर जाकर इसका ऐलान करेंगे। और वो दोनों खुशी से वक्त गुजार रहे होते हैं। और दूसरी तरफ बाबर अब वापस जाने की तैयारी में लग जाता है। वो लोग सामानों को उठाकर घोड़ों पर रख रहे होते हैं और कासिम बताता है कि मीर अली ने भी वापस जाने का फैसला ले लिया है क्योंकि वो भी ये जंग अकेले नहीं जीत सकता। यहाँ पर कासिम बाबर को बताता है कि हमें लगता है आपका फैसला गलत है, वो आपकी बहन है, आपको उनके लिए लड़ना चाहिए। बाबर कहता है कि किसके लिए लड़े, वो तो खानजादा जिसे हम अपने से ज़्यादा बेहतर जानते थे, वो आज कितनी अजनबी हो गई है। और कासिम कहता है कि हालात के सामने सबको झुकना पड़ता है, चाहे मुझ जैसा आम आदमी हो या आप जैसा बादशाह। यहाँ पे वो कहना चाह रहा होता है कि शायद वो बदली ना हो, हालात बदल गए हो। और बाबर उन्हीं खरगोशों के देखता है जिन्हें वो बार बार बचपन में देखा करता था। बाबर समझ जाता है कि सच्चाई कुछ और है और वो कासिम को आदेश देता है कि वजीर खान से कह दो कि फौज को रोक दें, हम हमला फिर से करेंगे। और वो कहता है कि इस बार पूरा काफिला यहाँ से हट जाना चाहिए और ऐसा ही होता है। दूसरी तरफ साहिबानी खान कहता है कि सिपाहियों से कह दो कि थोड़ा आराम कर ले, खतरा टल गया है। मगर बाबर उसके सिपाही वहीं पर एक घाटी में रुके होते हैं और उन पर घात लगाकर उनकी चाल को समझ रहे होते हैं। और रात हो जाती है, लेकिन बाबर की सेना उन पर कड़ी नजर बनाए होती है और वो देखते हैं कि कुछ लोग सुरंग के अंदर कुछ सामान लेकर अंदर जा रहे होते हैं और बाबर उन्हें देख लेता है और वो कहता है कि जमीन खोदकर खरगोश सुरंग बनाते हैं, यही कहा था खानजादा ने। और बाबर के सैनिक उन सुरंग के पहरेदारों पर हमला कर देते हैं। वो एक एक करते उन्हें मारते जाते हैं और धैर्य पेड़ में अंदर घुस जाते हैं। बाबर अपनी धनुष से सबको मार रहा होता है और दूसरी तरफ साहिबानी खान को इसके बारे में पता चल जाता है और उसका साथी उसे बताता है कि फारस की पूरी फौज भी उनके साथ है, हमारे सिपाही उनका मुकाबला नहीं कर सकते। वो बताता है कि फौज की रुखसती के लिए धोखा था ये, और वजीर खान उस दरवाजे को भी खोल देता है जिससे उनकी पूरी सेना अंदर आने लगती है। और दूसरी तरफ साहिबानी खान खानजादा के गले को पकड़ लेता है और पूछता है कि बाबर अंदर कैसे आया, और फाइनली वो उसे छोड़ देता है क्योंकि वो कहीं ना कहीं खानजादा से प्यार करने लगा था। और दूसरी तरफ साहिबानी खान बताता है कि बाबर और बाबर की फौज कभी भी आ सकती है, आप यहाँ से निकलिए। और खानजादा कहती है कि आप जहाँ जाएंगे मैं भी आपके साथ चलूंगी। और दूसरी तरफ बाबर साहिबानी की पूरी सेना को खत्म कर रहा होता है। वो उनके सेनापति को मारकर पूरी फौज को खुद में मिला लेता है और जो नहीं मिलते वो उन्हें मार भी देता है। और तभी सीन शिफ्ट हो जाता है वजीर खान पर, जो कि कासिम को बचाता है क्योंकि वो एक मुसीबत में होता है। और दूसरी तरफ साहिबानी खान खानजादा के साथ में वहां से बच के निकल जाता है। वो एतबार से मिलती है और उसे सारी सच्चाई बता के वहां से निकल जाती है। और वजीर खान काफी बहादुरी से लड़ रहा होता है, पर तभी अचानक से उसे कई लोग उस पर हमला कर देते हैं। और यहाँ पर कासिम वजीर खान को बचाना चाहता है क्योंकि वजीर खान ने भी उसकी जान बचाई थी, और वो गलती से तलवार उसको ही मार देता है, जिससे वो काफी ज्यादा दुखी होता है क्योंकि उन दोनों के रिश्ते आज तक कुछ खास अच्छे नहीं थे। पर कासिम वजीर खान से माफी मांगता है, पर वजीर खान उसे खुद को माफ करने को कहता है और बताता है कि जंग के लिए जो भी फैसला लो वो हमेशा सही होता है, उस पर शर्मिंदा नहीं होते। और गाइज ये इस एपिसोड का सबसे ज्यादा इमोशनल सीन होता है। और हुजूर का ख्याल रखना कहकर वजीर खान चला जाता है। और दूसरी तरफ खानजादा कहाँ है पूछ रहा होता है और वो ऐसंगर आकर उसे बताता है कि वजीर खान नहीं रहे, और वो वजीर खान के पास आकर काफी ज्यादा दुखी होता है।
बाबर।
और तभी वहां पर खानजादा का सेवक एतवार आ जाता है। बाबर उससे पूछता है कि कहाँ है खानजादा। दूसरी तरफ सीन शिफ्ट हो जाता है साहिबानी खान पर। वो एक जगह पर रुकता है जो कि पूरा वीरान होती है। वो खानजादा से पूछता है कि आपकी तकलीफ समरकंद खोने की है या बाबर से जुदा होने की, और या फिर हमारे साथ में आने की। खानजादा कहती है कि समरकंद तो हमारा कभी था ही नहीं और बाबर से जुदा हम कभी हो नहीं सकते। फिर साहिबानी खान कहता है कि तो फिर तकलीफ हमारे साथ में आने की है। खानजादा कहती है कि नहीं, हमारी तकलीफ हमारा वो फैसला है जो हमने बहुत पहले ले लिया था। दरअसल उसे पता था कि साहिबानी खान अब मरने वाला है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि वो कहीं न कहीं साहिबानी खान को पसंद करने लगी थी। पर वो कहती है कि बाबर की फतेह के लिए आपको हारना होगा। और दूसरी तरफ बहुत से सिपाही घोड़ों पर चढ़कर साहिबानी खान की तरफ तेजी से बढ़ रहे होते हैं। खानजादा कहती है कि खून के लिए दिल को कुर्बान होना पड़ेगा, और वो कहता है कि हमारी मोहब्बत को याद रखिएगा, आपकी गद्दारी से भी हमने वफा की। और वो फौज की तरफ बढ़ने लगता है। गाइज ये इस एपिसोड का एक इमोशनल सीन होता है जिसे देखने के बाद इस सीरीज को देखने के मजा ही बढ़ जाता है। और इसके ग्राफिक्स और वर्चुअल रियलिटी के बारे में तो पूछो ही मत। जैसे जैसे इस सीरीज का लास्ट एपिसोड तक हम पहुंचते जा रहे हैं, इसका इमोशन धीरे धीरे बढ़ता ही जा रहा है। और फाइनली साहिबानी खान के ऊपर एक लाल पर्दा आकर गिरता है, जिससे शैबानी खान को पता चल जाता है कि खानजादा अब प्रेग्नेंट नहीं है। ये सब एक धोखा था जो खानजादा ने शैबानी खान को दिया था, पर वो इससे भी खुश होता है क्योंकि वो खानजादा से सच्चे दिल से प्यार करता था। और फारस का सेनापति लगातार तेजी से उसकी तरफ बढ़ रहा होता है और फाइनली वो शैबानी खान को मार ही देता है और शैबानी खान का यहीं पर अंत हो जाता है। और इसके अगले सीन में खानजादा बाबर के पास में आ जाती है। बाबर उससे देखकर काफी ज्यादा खुश होता है और फाइनली वो अपनी बहन की आज़ादी को देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होता है। और खानजादा यहाँ पर वजीर खान के बारे में पूछती है। बाबर बताता है कि अब वजीर खान नहीं रहे, समरकंद पे फतेह की सबसे ज़्यादा खुशी वजीर खान को होती और वो कासिम को जश्न की तैयारी करने को कहता है कि ये जश्न वजीर खान के लिए एक तोहफा है। और दूसरी तरफ महम जाकर शाह बेगम को बताती है कि बाबर की जीत हुई। यहाँ पर सब बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, पर बाबर की माँ की हालत काफ़ी ज़्यादा खराब होती है। यहाँ पर शाह बेगम कहती है कि बाबर को पैगाम भेज दो कि खानजादा ही करेगी बाबर की ताजपोशी। यहाँ पर महम बाबर से मिलने के लिए काफ़ी ज़्यादा उत्सुक होती है और दूसरी तरफ समरकंद में जश्न का माहौल होता है और बाबर की ताजपोशी बस होने ही वाली होती है। और यहाँ के बैकग्राउंड म्यूजिक के बारे में तो पूछो ही मत। और दूसरी तरफ बाबर की ताजपोशी बस होने ही वाली होती है, पर वैसंगर आकर उसे रोक देता है और वो ताजपोशी वहीं पर रुक जाती है। और अगले सीन में हम देखते हैं कि बाबर काफ़ी ज़्यादा गुस्से में होता है क्योंकि फारस के शाह ने पैगाम भिजवाया होता है कि शर्त के मुताबिक अब मिर्ज़ा जहीरुद्दीन बाबर हमारे नाम से हुकूमत करेंगे। और ये बात बाबर को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती क्योंकि वो खुद का मालिक बनना चाहता है, वो किसी के नाम से हुकूमत नहीं करना चाहता। और इसी सस्पेंस के साथ में ये शानदार एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। तो गाइज ये एपिसोड आपको कैसा लगा प्लीज मुझे।